Pakistan चुनावों को लेकर लगातार चर्चा हो रही है कि आखिर अब pakistan में क्या होगा, क्योंकि pakistan में चुनाव तो हो गए, नतीजे भी आ गए और नतीजे कुछ ऐसे आए जिसने ये बता दिया कि pakistan में imran khan की भाई फैन फॉलोइंग जो है वो बहुत ही ज्यादा तगड़ी है। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताती हूँ कि फिलहाल pakistan के जो चुनावी नतीजे थे वो क्या कुछ थे। देखिए, दो सौ छियासठ सीटें हैं, दो सौ छियासठ में से दो सौ पैंसठ सीटों पर जो है चुनाव हुए और उनमें से दो सौ चौंसठ सीटों का आंकड़ा जो है वो आपके सामने है। सबसे पहले जल्दी से आपको ये बता देते हैं कि आखिर सीटों के जो नतीजे थे वो क्या कुछ आए, कौन सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरा, कौन जो है वो साठगांठ में लगा हुआ और कौन जो है वो गठबंधन कर रहा है। सबसे पहले पीटीआई की अगर बात करें, यानी कि imran khan, क्योंकि जाहिर सी बात है आपको याद होगा कि imran khan की जो पार्टी थी उसका चुनाव चिन्ह यानी कि बैट जो है उसे चुनाव आयोग की तरफ से निरस्त कर दिया गया था, लेकिन बावजूद इसके जो पीटीआई के नेता थे वो निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर जो है वो चुनावी मैदान में उतरे और सबसे ज्यादा सीटें इनके पास, यानी कि एक सौ एक, सौ का आंकड़ा जो है वो पीटीआई के नेता जो है वो क्रॉस कर चुके हैं। अब दूसरी सबसे बड़ी पार्टी की बात करते हैं, वो है पीएमएलएन, यानी कि nawaz sharif की पार्टी। हालांकि जो बहुत पीछे चल रही है, फिलहाल पिचहत्तर मात्र सीटें हैं, लेकिन बावजूद इसके दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है वो है पीएमएलएन। और तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है, अ, पीपीपी, यानी कि चौवन सीटें जो है वो पीपीपी के पास है, बिलावल भुट्टो की ये पार्टी है। अब आप ऐसे में समझिए ये तीन जो आंकड़े हैं वो इस बात को बता रहे हैं कि pakistan के अंदर अभी जो है क्या कुछ चल रहा है। ऐसे में इनके जो नेता है पीटीआई के, यानी कि imran khan, वो फिलहाल जेल के अंदर है, उन्हें अब तक जो है कुल मिलाकर चौंतीस साल की सजा हो चुकी है। लेकिन आप ये समझिए कि जेल में रहकर जो है उन्होंने वर्चुअल रैली की। वर्चुअल रैली में भी क्या कुछ हुआ, सिर्फ उनकी शक्ल जो है वो दिखाई जाती थी, फोटो दिखाई जाती थी और पीछे से ऑडियो मैसेज चलता था। और बिना किसी रैली के, बिना किसी चुनावी प्रचार के जो है सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरे हैं imran khan की पार्टी, यानी कि एक सौ एक सीटों के साथ। अब ऐसे में सबके मन में इस बात का सवाल उठ रहा है कि भाई सरकार कैसे बनेगी, क्योंकि नेता तो जेल के अंदर है। अब ये कोशिश की जा रही है कि साठ गांठ की सरकार जो है वो pakistan के अंदर बनाई जाए, यानी कि पीएमएलएन और पीपीपी ये दोनों साथ मिलकर जो है वो अब सरकार बना सकते हैं। जो मीडिया के हवाले से खबर आ रही है, पाकिस्तानी मीडिया के हवाले से, वो ये खबर है कि nawaz sharif और साथ ही बिलावल भुट्टो जो है दोनों के बीच में जो है मीटिंग्स हुई हैं और ये भी जानकारी आ रही है कि एक नया फॉर्मूला जो है वो तय किया गया है और नया फॉर्मूला वो है ढाई ढाई साल का मुख्यमंत्री, यानी कि आप समझिए कि ढाई साल जो है nawaz sharif रहेंगे और ढाई साल जो है वो बिलावल भुट्टो रहेंगे। हालांकि अभी तक इस पर पूरी तरीके से सहमति, आ, नहीं बन पाई है। ये मीडिया के हवाले से जो पाकिस्तानी मीडिया की जानकारी दी गई है वो ये दी गई है। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट मैं आपको बताती हूँ, एक सौ एक जो पीटीआई के उम्मीदवार हैं, ये कहा जा रहा है कि कुछ उम्मीदवार टूटकर पीएमएलएन और पीपीपी के साथ भी जा सकते हैं, क्योंकि सेना के दम पर, बंदूक की नोक पर जो है अब ये काम कराया जा सकता है। आपको याद होगा कि लगातार जो है नवा, जो imran khan है वो कह रहे थे कि nawaz sharif, यानी कि ऑपरेशन लंदन का उसे जिक्र देते थे, वो कहते थे कि ऑपरेशन लंदन के तहत सेना ये कोशिश करे कि nawaz sharif जो है वो एक बार फिर से सरकार में आ सके। और हुआ भी कुछ ऐसा ही कि देखिए अब पिचहत्तर सीटें तो आ चुकी हैं, लेकिन अब क्या सेना बंदूक के दम पर इन तमाम विधायकों को क्या इनके साथ मिलाने में कामयाब हो पाएगी? और क्या nawaz sharif जो है वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर अकेले बैठ पाएंगे या इस कुर्सी को जो है आधा आधा बांटते हुए नजर आएंगे, यानी कि ढाई साल आपका प्रधानमंत्री, ढाई साल हमारा प्रधानमंत्री। और क्या जनता इसे एक्सेप्ट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी? क्योंकि जनता ने अपने विश्वास से, जनता ने अपने समर्थन से जो है सबसे ज्यादा सीटें एक सौ एक सीटों के साथ पीटीआई, हालांकि जो उनके निर्दलीय उम्मीदवार है उनको चुनाव में जिताया है। तो आने वाले वक्त में pakistan के चुनाव में जो है क्या कुछ होता है, pakistan की राजनीति में क्या कुछ होता है, सब आपको बताएंगे।